ये जो स्क्रीन पर आप तस्वीर देख रहे हैं, इस एक धमाके ने पूरी तरीके से यूरोप को घुटने पे ला दिया है। जानेंगे क्या है मामला और कैसे भारत चीन यूरोप को पीछे छोड़कर आगे निकल गया है। ऐसा करने वाला भारत एकमात्र देश बन गया है। जानेंगे क्या है मामला, इसके अलावे बहुत कुछ। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। ये I am F की सोर्स ने रिलीज किया है, जिस I am F की सोर्स ने ये बताना शुरू कर दिया है कि किस तरीके से महंगाई पूरी दुनिया में बढ़ेगी। आप देख रहे हैं अलग अलग रंगों से डिवाइड किया गया है, जिसमें कहीं पर इक्यावन प्रतिशत, कहीं पर दो सौ पैंतालीस प्रतिशत, कहीं पर पाँच सौ प्रतिशत, कहीं पर साठ प्रतिशत, तो कहीं पर उनसठ प्रतिशत। भारत में जहां ये महंगाई दर कही जा रही है कि पाँच से नौ दशमलव नौ प्रतिशत के बीच में रहेगा, तो वहीं बाकी देशों के काफी बुरे हालात देखने को मिल रहे हैं। अमेरिका के अंदर इस वक्त महंगाई कुछ ऐसी चल रही है जो चालीस साल में पहली बार है। चालीस साल का ये रिकॉर्ड टूटा है और कहा जा रहा है कि इसमें कोई घटोतरी नहीं हो रही है और ये महंगाई दर और भी ज्यादा बढ़ने वाली है। हो सकता है ये सत्तर अस्सी प्रतिशत तक चली जाए, हो सकता है ये सत्तर अस्सी साल के रिकॉर्ड भी तोड़ दे। अब यहाँ पर जो हाल अमेरिका का है उससे भी बुरा हाल हो रहा है यूरोप का। आपको बता दें, यूरोप के प्रमुख देश में आता है Germany. Germany का हमेशा से ये रिकॉर्ड रहा है कि यहाँ पे महंगाई दर सबसे कम होती है और सबसे पीछे बढ़ता है। यही माना जाता है कि यूरोप में जब पूरा यूरोप महंगाई की मार झेल रहा होगा तो हो सकता है Germany में शुरुआत हो, यानी कि महंगाई का असर Germany में बहुत ज्यादा नहीं होता है। पर अब वो सारी चीजें मिथक होती हुई दिख रही हैं। यूरोप के सारे देशों के साथ साथ Germany में भी महंगाई के रिकॉर्ड टूटे जा रहे हैं। Germany के बनने के बाद से अब तक में सबसे ज्यादा महंगाई Germany के इतिहास में मई महीने में दर्ज की गई सात दशमलव नौ प्रतिशत। यानी यूरोप का हाल बहुत बुरा है। यूरोप अब वापस से पटरी में लौटने की कोशिश कर रहा है, लेकिन रूस और यूक्रेन की लड़ाई है जो उसे पटरी में लौटने नहीं दे रहे हैं। और अमेरिका का दबाव भी एक बहुत बड़ा कारण बन रहा है, जिसकी वजह से यूरोप पीछे भी अपने पैर नहीं हटा पा रहा है। न चाहते हुए भी रूस यूक्रेन की लड़ाई में लगातार हथियार और पैसे भेजे जा रहा है, जिसका असर अब होता हुआ दिख रहा है। खुद के हथियार के जखीरे में भी लगातार कमी आती हुई दिख रही है। कुल मिलाकर ये कहें तो दुनिया के हर एक देश की स्थिति कमोबेश ऐसी ही चल रही है।
अप्रैल महीने के रिकॉर्ड को देखकर चीन और पाकिस्तान बेहद खुश हो रहे थे, क्योंकि अप्रैल महीने में भारत का जो रिपोर्ट निकल कर आया था सामने, वो करीब आठ प्रतिशत की महंगाई दर को दिखा रहा था। अब ये आठ प्रतिशत की महंगाई दर और भी ज्यादा बढ़ने वाली थी, मतलब नौ प्रतिशत, दस प्रतिशत, सोलह प्रतिशत की भी उम्मीद लगाई जा रही थी कि ऐसा ही कुछ भारत के साथ होगा, भारत भी घुटनों पर आएगा जब दुनिया के बाकी देश आ गए तो। लेकिन यहाँ पर भारत ने अचानक से पेट्रोल डीजल के दाम कर दिए कम, और पेट्रोल डीजल के दाम कम होने से यातायात के साधनों का दाम कम हुआ, माल ढुलाई कम हो गया और माल ढुलाई में लगने वाला खर्च कम हो गया, जिसके वजह से महंगाई दर में मई के महीने में भारी गिरावट देखने को मिली। अब मई महीने में गिरावट देखने को मिल रहा है अप्रैल महीने के तुलना में। हालांकि शुरुआती गिरावट कम है, लेकिन ये आंकड़े सिर्फ अभी कुछ ही दिनों के हैं, जल्द ही इसमें और भी भारी गिरावट देखने को मिलेगा। पर ये सब कुछ हुआ किस वजह से? ये सब कुछ हुआ है भारत के एक बहुत बड़े फैसले की वजह से, जिसमें भारत ने ये फैसला लिया कि वो रूस से तेल खरीदता रहेगा और तेल खरीदने के लिए किसी के दबाव में नहीं आएगा। ये बहुत बड़ा फैसला था, जिस फैसले का असर यहाँ तक पहुंचा है कि भारत अपने देश में महंगाई को कंट्रोल कर रहा है और अगर सब कुछ सही रहा तो भारत बहुत जल्दी महंगाई को बहुत ज़्यादा कंट्रोल कर लेगा। जिस तरीके से डिस्काउंटेड ऑयल भारत ने बहुत बड़ी मात्रा में खरीदा है, उसका असर देखने को जरूर मिलेगा। खैर, जहां एक तरफ भारत इन सारी समस्याओं से निकल रहा है, चीन यूरोप को भी पीछे छोड़ रहा है, तो वहीं यूरोप के ऊपर बिल्कुल कहर सा टूट पड़ा है और इसे आप कहेंगे जैसे कि कंगाली में आटा गीला होना। और फंसाया भी किसने? फंसाया भी है अमेरिका ने, और अमेरिका की वजह से खुद अमेरिका भी फंस गया है और यूरोप भी फंस गया है। जैसा कि हमने आपको कई बार बताया है कि यूरोप ने यह फैसला लिया है कि इस साल तक नब्बे प्रतिशत अपनी डिपेंडेंसी कम करेगा रूस के ऊपर, और ये फैसला लेने के साथ साथ उन्होंने कटौती करनी शुरू कर दी, रूस के साथ खरीदना कम कर दिया अपने तेल और गैस। अब ये कहाँ चले गए? ये चले गए कतर के पास, कतर से खरीदना इन्होंने शुरू कर दिया। कुछ अन्य देशों के पास भी चले गए, इटली के पास भी चले गए, वहां से इन्होंने गैस लेना शुरू कर दिया। तो आपको बता दें, अमेरिका भी गैस और तेल का एक अच्छा सप्लायर है। पहले भारत अमेरिका से भी बड़ी मात्रा में खरीदा करता था तेल और गैस, पर बाद में कुछ व्यापार युद्ध, कुछ नियमों की वजह से अमेरिका की जगह किसी और ने ले लिया। अमेरिका ने भी अपना प्रोडक्शन कट कर दिया, जिसका असर यहाँ तक हुआ। पर यूरोप के लिए अमेरिका के दरवाजे खुले हुए थे और अमेरिका यूरोप को गैस और तेल दे रहा था और इसी बल पर यूरोप तैयार भी हुआ था कि ठीक है, आप हमें नेचुरल गैस प्रोवाइड करोगे तो हम फिर रूस के साथ खरीदारी कम कर देंगे। अब अमेरिका के कई ऐसे एक्सपोर्ट प्लांट भी हैं जो एल एन जी का प्रोडक्शन करते हैं और इससे America Europe, South Korea, China को करीब चौसठ बिलियन क्यूबिक गैस के सप्लाई करता है। अभी यू एस की एक सबसे बड़ी कंपनी है या ये कहें प्लांट है, फ्रीपोर्ट एल एन जी। ये प्लांट अमेरिका की सबसे बड़ी नेचुरल गैस प्रोवाइडर प्लांट है और ये प्लांट पूरे अमेरिका के बीस प्रतिशत एल एन जी को प्रोसेस करता है और प्रोसेस करके यूरोपियन देशों को भेज भी रहा है। इसी के बल पर यूरोपियन देश तैयार भी थे। वैसे आपको बता दें, इसके अलावे France, यू के, तुर्की, नीदरलैंड ये बिगेस्ट सबसे बड़े इंपोर्टर हैं फ्रीपोर्ट एल एन जी के इस साल के। मतलब कुल मिलाकर ये कहें कि यूरोप हो या कुछ बड़े देश हो, ये अमेरिका के इस प्लांट के ऊपर निर्भर बहुत ज़्यादा है। पर हुआ क्या है, हुआ ये है कि अचानक से इस प्लांट में हो गया है ब्लास्ट। अब ये कोई साजिश है या फिर कोई गलती है, ये निकलकर सामने नहीं आया है। लेकिन इसका असर ये हुआ है कि तीन हफ्ते के लिए इस प्लांट को बंद कर दिया जाएगा। और तीन हफ्ते के लिए प्लांट को बंद करने का क्या मतलब है? मतलब ये है कि तेरह बड़े कार्गो यानी कि मिलियन टन एल एन जी नहीं जाने वाले हैं यूरोप तक। अब यूरोप को अगर अपनी एल एन जी की सप्लाई इन तीन हफ्तों तक बनाए रखनी है तो उसे देखना होगा दूसरा रास्ता। इस अमेरिका के सबसे बड़े नेचुरल गैस प्लांट में हुआ है। अब देखना ये होगा कि इसके विषय में जांच रिपोर्ट क्या आती है। संभवतः अमेरिका जांच रिपोर्ट में नॉर्मल घटना ही बताएगा, वरना सिक्योरिटी के बहुत बड़े छेद नजर आने लगेंगे। वैसे इस मामले में आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।